हाई फ्रेट्स मैं रश्मी आपका रेकीचन में सौबत करती हूँ आज मैं आपको आठे और मेथी से बनावा बहुत ही टेस्टी और हिल्दी नाष्टा बताने वाली हूँ जिसे सिप आफ टीफिन में नहीं बलकि सफर में भी लेके जा सकते हैं और इसकी खासित ये कि तीन से चार दिन तक बिल्कुल अच्छे से रहता है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं यहाँ पर मेथी को मैंने अल्लडी दो से तीन बास साप पानी से अच्छे से धोके ले लिया है नॉर्मली सिप मेथी के पत्तों का इस्तमाल करते हैं बट मैंने इसे दंठल के साथ लिया है क्योंकि दंठल में भी काफी नुटिशिस वेल्यू होते हैं तो मैं इसे वेस्ट नहीं करती हूँ इसके लिए मैं दंठल के साथ इसे एकदम बारिक चॉप करूँगी तो चले अब हम इसमें फ्लेवर एड़ करना शुरू करते हैं यहाँ पर मेरे पास एक छोटा चमच रेट चिली फ्लेक्स हैं आप चाओ तो हर इमेज भी डाल सकते हैं बट अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो तीखा पन आप थोड़ा कम रखें साथी में एक छोड़ा चमच कद्दू कस किया हुआ लसून डालेंगे इसे काफी अच्छा फ्लेवर आएगा बट अगर आप नहीं खाते हैं तो आप इसे ना डालें आदा छोटा चमच साबुच जीरा नमक स्वादा नुसार नमक थोड़ा हम कमी डालेंगे चाली कंद्दी बानाने के लिए मेने यहां इक कण कil कवच के लिए जब कर के 16ii करने अधरी बंदि मैं आप बेने ने हीं एक कप बेसन लिकरेंगे थोड़ा हालेंगे और जितना हमें ज़रूत लगेगी उतना ही हम असे इसमें इस्तमाल करेंगे तो अभी मैं इसमें power cup अड़ कर देती हूँ और इसे हम हातों से अच्छे से मिला देंगे मेथी खाने में थोड़ी से कड़ी होती है इसलिए जादा तब बच्चे इसे खाना पसंद नहीं करते हैं बट हम इसे इतना flavorful और tasty बनाएंगे कि जिससे बच्चे एक के बदले दो खा जाएंगे ये देखिए सारी चीजों में बेसन अच्छे से कोट हो गया है तो आप देख सकते कि एक कप मेंने बेसन लिया था उसमें से पाव कप बेसन मेंने छोड़ दिया है यानि कि 3-4 cup पेसर मुझे यहां पे लगा है तो यह अभी काफी dry mixture है तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी अड़ करेंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे हमें इसकी एक pouring consistency वाला batter बनाना है तो यह देखें अभी मैं इसे हाथों से मिला देंगे जिससे की सारी चीज़े अच्छे से मिल जाए मैंने इसमें टोटल पाव कप पानी डाला है और आप इसकी consistency देख सकते कि अभी भी काफी गाड़ा लग रहा है तो इसमें हम और थोड़ा पानी आड़ करेंगे और इसे थोड़ा सा और सेमी liquid बनाएंगे यह देखें इस तरह की pouring consistency होनी चाहिए जिससे की यह pan में आसानी से फेल जाए टोटल यहाँ पे मुझे आधा कप पानी लगा है यह perfect consistency है तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते है ग्यास पे मैंने pan चड़ाया है आप चाहो तो इसे तवे में भी बना सकते है इसे हम तेल से grease कर लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा तेल इस्तेमाल नहीं करना है आज को मैंने धीमा रखा है अब हम बैटर को इसमें डाल देते हैं जितना बड़ा चिला आपको बनाना है उतना आप बैटर डाल सकते हैं मैं यहाँ पे medium size के चिले बना रही हूँ जो की इतने बैटर में 4-5 आराम से बन जाते हैं द्यान रहे कि पैन को में जादा गरम नहीं करना है हलका गरम ही रखना है और इसे हमें बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है जितना हो सके उतना हम इसे पतला रखेंगे अब हम इसे ढख देते हैं और low to medium के बीच आज को रखेंगे और इसे हम 2 मीट के लिए ऐसे ही पकने देंगे इस तरह ढख कर पकाने से हमारा जो चीला है वो निच्छे से भी अच्छे से पक जाएगा साथी में वो उपर से भी कुख हो जाएगा 2 मीट हो गए है तो चलिए चेक कर लेते हैं आप देख सकते हैं कि इसकी कीनारे ड्राय होने लगे है तो उपर से भी कुछ तेल की बुंदे हम डालेंगे और अब हम इसे पलट देते हैं देखें कितने अच्छे से पक चुका है एक अच्छी सी इसमें जाली बन गई है अब बीना ढखके इसे हम 2 मिनिट के लिए और पकाते है इसे फिर से पलट देते हैं ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है जब आप इसे खाओगे तो बिल्कुल भी आपको मेथी का कड़वापन महसुस नहीं होगा ये देखिए ये अब पूरी तरह से अच्छे से पक चुका है देखिए अब इसकी जो सताय हलकी कुल्डन ब्राउन हो गई है तो चले अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं और इसी तरह से हम बाकी के चिले भी बना लेंगे ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही टेंटिंग चिला बना हुआ है इसे आप हरी चटनी के साथ दही के साथ या फिर टॉमेटो सॉस के साथ भी सब कर सकते हैं तो चले अब पराठा बनाना शुरू करते हैं पराठा बनाने के लिए मेनिया पे बड़े से बाउल में दो कप आटा लिया है यह घहू का अटा है आप चाओ तो मल्टी ग्रेन आटे का भी इस्तमाल कर सकते हैं अब हम इसमें एक बड़ा चमज बेसन डालेंगे साथी में हम आदा चोटा चमज लाल मेश पाउडर आप चाओ तो हरी मेश का पेस्ट या हरी मेश कट करके भी डाल सकते हैं या फिर काली मेश भी कुट कर डाल सकते हैं पाउचोड़ा चमज हल्दी एक चुड़ा चमज धनिया पाउडर पाउचोड़ा चमज गरम मसाला आदा चुड़ा चमज आमचुर पाउडर इससे हलका सा खट्टापन मिलेगा नमक स्वादानुसार दो छोड़ी चमज सफेद तील इससे इसका लूग भी अच्छा हैगा साथी में एक हलका सा नटीनिस मिलेगा यहाँ पे मैंने इस तरह का खलवत्ता लिया है तो इसमें हम दो मसालों को हलका सा कूट कर लेंगे तो यहाँ पे मेरे पास एक पाव छोड़ा चमज जीरा है साथी में पाव छोड़ा चमज अजवाइन डालेंगे और दोनों को हलका सा कूट कर एक दरदरा पावड़ बना लेंगे यह देखी इसे मैंने अच्छे से कूट लिया है तो अब हम इसे भी इसमें डाल देते हैं यहाँ पे मेरे पास दो लसुन की कलिया है तो इसे भी मैं ग्रेटर से ग्रेट करके डालूंगी अगर आप लसुन नहीं काते हैं तो आप इसे ना डालें इसे फ्लेवर अच्छा आता है तो मैं इसे डालना पसंद करती हूँ साथी में पाव चुटा चमच अद्रक को भी इसी तरह से कद्दू कस करके डालेंगे तो चलिए अब यह जो कटी हुई मेति हैं इसी भी हम इसमें डाल देते हैं आप चाहो तो इसमें दही भी डाल सकते जिसके इसके जो फ्लेवर और भी अच्छा आएगा और भी जद्धा बढ़ जाएगा तो इसमें अच्छे से मिला दिया है अब हम करेंगे इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी आड़ करेंगे और एकदम बिल्कुल जिसे रोटी का आटा होता है वैसे हमें गुनना है बस इधर एक ही बात का ध्यान देना है कि जो रोटी का आटा हम गुनते उसे थोड़ा ये आटा हमें सक्त गुनना है अब हम उपर से और एक छोड़ा चमज तिल डालेंगे और इसे फिर से गुंद कर चिकना कर लेंगे इससे होगा यह कि आटा जो है हमारा बिल्कुल ड्राई नहीं होगा उसके जो उपर की परत है वो बिल्कुल भी सुखेगी नहीं अब हम इसे ढख देते हैं और 10-15 मिट के लिए इसे चोड़ देंगे जिसे की सारे मसाले सारे फ्लेवर अच्छे से खुल कर भार आए और यह आटा भी अच्छे से रेस्ट कर रहे है यह देखें यहां पर मैंने सबजी बनाने के लिए स्टार्ट कर लिया है नॉर्मली होता है कि जब भी हम सबजी बनाते हैं मेथी की तो बहुत ज़्यादा कड़वी बनती है बच्चे भी से नहीं खाते हैं तो सबजी कड़वी ना बने इसलिए आपको करना बसिये हैं कि एक बर आपने आपका जो भी तड़का है प्यास मिर्ची का वो डाल दिया तो उपर से आप जब मेथी डालोगे तो मेथी को ढख कर नहीं पकाना है इसे खुले में ही आपको 7-8 मिनिट के लिए पकाना है जिससे कि इसका जो कड़वा हट है वो पुरी तरह से चला जाता है और मेथी खाने में बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगती है यह देखिए पंदा मिट हो गया है आटे ने अच्छा कासा रेस्ट कर लिया है तो चलिए अब हम इसके लोई बनाना स्टार्ट कर दिलते हैं तो जितने आपको पराठे बनाने आप उतनी लोई बना कर रख सकते है आप चाहो तो आटे को स्टोर करके भी रख सकते है यह दो से तीन दिन तक अच्छे से रहता है यहां पर मैंने लोई को रेडी कर लिया है बना कर अब हम गयास पे तवे को भी गरम करने रखेंगे जब तक तवा हमारा गरम हो रहा है हम फटा-फट पराठे को बेल लेते उससे घ्यास भी वेस्ट नहीं होगा और दोनों चीज़े फटा-फट हो जाएंगे अब हम सूके आटे में इसे अच्छे से लपटेंगे और चैसे बिल्कुल रोटी बेलते है उसी तरह सामें से बेलना है यह देखिए हमारा पराठा पेलकर रेडी है तो चेक कर लेते चेक कर लेते हैं पराठे का क्या हाल है तो हलके-लके यहां पर बबल्स नजर आ रहे है तो चले अब हम इसे पलट देते हैं इसके पर से हम घी लगाएंगे आप चाहो तो यहां पर तेल का भी इस्तमाल कर सकते हैं या फिर आप बटर का भी इस्तमाल कर सकते हैं मैं घी लग और इतनी अच्छी खुश्बू आ रही है मैं आपको बता नहीं सकती खाने में टेस्ट और हिल्दी होगा ही क्योंकि इतने सरी चीज़ें हमने डाली है जो कि इसका टेस्ट बढ़ाने वाली है गर्मा गरम पराठे बनकर रेडी है इसे आम अचार के साथ सब करेंगे आप चा